तो Gareeb Scientist में आप सबका स्वागत है। आज हम जानेंगे India के पहले सुपरकंप्यूटर की कहानी और कैसे उसने अमेरिका की इज्जत उतार दी। तो चलिए जानते हैं। तो सबको बताइए, हमारे सबसे पहले कंप्यूटर का नाम Param था, Param 8000 टू बी स्पेसिफिक। तो उस जमाने में हम हमारे न्यूक्लियर टेस्ट कर रहे थे, सब अच्छा चल रहा था, स्माइलिंग बुद्धा, बुद्धा जी स्माइल कर रहे थे, हमारे न्यूक्लियर टेस्ट हो रहे थे। इस सब के बीच में ये अमेरिका को पसंद नहीं आया कि हम न्यूक्लियर बॉम्ब्स टेस्ट कर रहे हैं और डिवाइसेस। तो उन लोगों ने India पे बहुत सारे सैंक्शंस डाल दिए। M T C R missile technology control regime के बहुत सारे सैंक्शंस लगे India पे। इसके कारण हमें यूएस की जो क्रे सुपरकंप्यूटर्स थे वो इंपोर्ट से बैन हो गए, हमारा एक्सेस बंद हुआ। यही नहीं, मेट डिपार्टमेंट में जो एक क्रे कंप्यूटर था, क्रे सुपरकंप्यूटर, उस पर भी एक यूएस गेट कीपर रखा गया, तो हम वो भी यूज नहीं कर सके हमारे स्पेस रिलेटेड एक्टिविटीज को। इसरो को बहुत प्रॉब्लम्स होने लगे क्योंकि उनके पास एक सुपरकंप्यूटर नहीं था। यही नहीं, इसरो और सिंथेटिक एपर्चर रेडार डेवलप कर रहा था वेदर फोरकास्टिंग वगैरह के लिए, उसके लिए भी अब इसरो के पास ज्यादा कंप्यूटर्स नहीं मिल रहे थे। ऑल्दो अमेरिका के सैंक्शंस थे, यूरोपियन सप्लायर्स रेडी थे हमें हेल्प करने के लिए। जब प्राइम मिनिस्टर ने विजय भाटकर सर, जिसके कारण Param एग्जिस्ट करता है और जो बहुत रिस्पेक्टेड कंप्यूटर साइंटिस्ट है India के, उन्हें पद्म भूषण भी मिला है, महाराष्ट्र भूषण भी मिला है, पद्मश्री भी मिला है, उनसे जब पूछा गया कि क्या हम सुपरकंप्यूटर बना सकते हैं इंडिजिनसली यानी देसी तरीके से या India में, तो उन्होंने कहा कि उसने कभी कोई देखा नहीं है सुपरकंप्यूटर, बस पिक्चर देखा है, बट वो एक सुपरकंप्यूटर जरूर बना सकते हैं और उसका कॉस्ट इंक्लूडिंग इंस्टीट्यूशन बनाना, टेक्नोलॉजी डेवलप करना और इंस्टॉल करना एक अमेरिकन कंप्यूटर क्रे से इंपोर्ट करने से कम ही होगा। उसी कारण 1998 में एक नया इंस्टीट्यूशन फॉर्म किया गया, उसका नाम रखा गया था सीडैक, यानी centre for development of advance computing. ये अभी भी है, डिपार्टमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स के अंडर आता है। ये एडवांस कंप्यूटिंग और सुपर कंप्यूटर्स के साथ डील करता है। तो सीडैक का फॉर्मेशन हुआ। Pune में बेस्ट साइंटिस्ट हमारे कंप्यूटर साइंटिस्ट India के बुलाए गए और ये लोगों ने Param 8000 पे काम करना स्टार्ट किया। अब हमारे पास स्पेशल चिप्स के एक्सेस नहीं थे, तो विजय भाटकर सर ने क्या किया, जो भी off the shelf Unix servers और वर्क स्टेशंस मिल रहे थे वो सबको मिला के और इन हाउस टेक्नोलॉजी यूज करके Param 8000 को बनाया। अब जब Param 8000 बनाया, पूरे दुनिया को एक शौक ही था, क्योंकि एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री दुनिया के हिसाब से ने एक सुपरकंप्यूटर बना दिया था बिना डेवलप कंट्रीज के हेल्प के। इंसल्ट तब हुई जब ज्यूरिख में एक कंपटीशन चल रहा था, तो विजय भाटकर सर ने डिसाइड किया कि वो हमारे Param को वहां लेके जाएंगे और बेंचमार्क करेंगे। जब वहां लेके गए और बेंचमार्क किया तो हमारा Param दुनिया का सेकेंड मोस्ट पावरफुल सुपरकंप्यूटर बन गया था उस समय। 5 गीगाफ्लॉप्स की पावर थी उसमें। यूएस की एकदम इंसल्ट हो गई थी। ऑल्दो हम लोग फर्स्ट नहीं आए तो सेकंड तो आए, बट बिना किसी डेवलप कंट्री की हेल्प के और इंडिजिनियसली हम लोग ने ये किया। ये काफी बड़ी फीट थी। एक न्यूज़पेपर में हेडलाइन भी थी कि denied a computer, India does it. काफी इंप्रेसिव था। इसी के कारण जो क्रे कंपनी थी जो सुपर कंप्यूटर्स बना रही थी और जिसका एक्सपोर्ट बैन हुआ था, इंपोर्ट बैन हुआ था इंडिया में, उन लोगों ने अपने प्राइसेस कम किए क्योंकि हम लोग उनके मार्केट चुराने लगे थे। हम लोग के Param कंप्यूटर्स उनके कंप्यूटर्स से सस्ते थे और परफॉर्मेंस ऑलमोस्ट सिमिलर थी और हम लोग ने बेचना भी स्टार्ट किया दूसरी कंट्रीज को। ये काफी इंप्रेसिव था, अभी भी है। विजय भाटकर सर श्योर प्राउड होंगे। ज्ञान की गरीबी सबसे बड़ी। जय हिंद, जय भारत। कोई सजेशन है तो जरूर मुझे कमेंट में बताइए।